Chandigarh mayor election में धांधली के आरोपों पर सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई होनी है। उससे ठीक पहले पूरा खेल हो गया। देर रात आम आदमी पार्टी के तीन पार्षद बीजेपी में शामिल हो गए और अब मेयर इलेक्शन को लेकर पूरा मीटर ही चेंज हो गया है। बहुमत के आंकड़े को 19 को, यानी बहुमत के आंकड़े को बीजेपी अब पार करती नजर आ रही है। बीजेपी के 14 से अब 17 पार्षद हो गए हैं। एक वोट सांसद का काउंट होगा और एक शिरोमणि अकाली दल का पार्षद बीजेपी के साथ खड़ा है। ऐसे में अब दोबारा चुनाव का आदेश कोर्ट अगर देती है तो बीजेपी की जीत तय मानी जा रही है। नेहा मुसावट, पूनम देवी, गुरचरण काला बीजेपी में शामिल हो गए। दिल्ली में पार्टी के सीनियर लीडर विनोद तावड़े ने उन्हें बीजेपी की सदस्यता दिलाई। तो ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं, तीनों पार्षदों ने बीजेपी का दामन थामने के बाद ये भी कहा कि वो मोदी सरकार की नीतियों से प्रभावित हैं। आम आदमी पार्टी ने धोखा दिया है, ऐसे में बीजेपी में शामिल होकर वो चंडीगढ़ के लोगों के हित में काम करेंगे।
मैंने भाजपा ज्वाइन की है क्योंकि मुझे एक वादा किया गया था आम आदमी पार्टी की तरफ से। अ, सबसे ज़्यादा मैं उनमें एजुकेटेड कैंडिडेट मानी गई थी मेयर इलेक्शन के लिए, लेकिन एक झूठा वादा किया गया कि आपको मेयर कैंडिडेट बनाया गया बनाया जाएगा, लेकिन एट द एंड उन्होंने किसी और को मेयर कैंडिडेट बना दिया। तो ये झूठा वादा उन्होंने मेरे साथ किया। आज मैं प्रधानमंत्री मोदी जी की जो गरीब कल्याण के लिए उन्होंने कार्य किए हैं, दलितों के लिए कार्य किए हैं, उससे प्रभावित होकर भाजपा ज्वाइन कर रही हूँ।
भाजपा ज्वाइन करने की वजह ये रही है कि जो हमारे नरेंद्र मोदी जी हैं, इनकी जो नीति है गरीबों और दलितों के लिए जो ये मसीहा बन के बनते हैं, इनके ही द्वारा मैं जो इनसे प्रभावित हुई हूँ, इसलिए मैंने ज्वाइन की है बीजेपी।
मैं तो डेढ़ साल पहले बीजेपी में आ गया था और ਹੁਣ भी बीजेपी में रहूँगा और है भी बीजेपी में। कुछ ਕਾਰਨਾਂ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਗੁੰਮਰਾਹ ਹੋ ਗਿਆ ਥਾ, ਮੈਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ था, ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਫੋਨ ਬੰਦ ਕਰਾ ਦੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕਿ ਲੇਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਦੁਬਾਰਾ ਮੈਨੂੰ ਆਉਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ। बीजेपी का है और बीजेपी का ही रहूँगा।
बीजेपी महासचिव विनोद तावड़े ने कहा कि चंडीगढ़ में सुशासन के लिए तीनों पार्षदों ने बीजेपी ज्वाइन की है, उनका स्वागत है।
चंडीगढ़ में जिस प्रकार उनकी पार्टी ने उनसे जिस प्रकार व्यवहार किया, उससे वो नाराज थी। क्षमतावान पूनम जी और नेहा दीदी हैं, गुरुचरण भी क्षमतावान हैं। उनकी क्षमता के अनुसार भाजपा उनको मान सम्मान न्याय देगी और भाजपा की ताकत प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय नड्डा जी के मार्गदर्शन में चंडीगढ़ में आम सामान्य आदमी गरीब कल्याण का काम करने में ये हमारे साथ जुड़ेंगे और मुझे विश्वास है कि चंडीगढ़ के गरीब कल्याण का काम और तेजी से वहां पर हम करेंगे।